निमांचरupa Petbus टेकनीकी विश्वविद्यालिया हमिरपुर का दो दिवस्जी Youth Festival का शभरम नीजी कॉलेज परसर में किया गया, जिसका शोभरम विदायर नरेंदर ठाकुर ने दीब चला करकिया, इस दो दिवस्य यूथ फेस्टिबल में परदेश परके 20 महा विद्यालों की 300 प्रद्वागियों नी हिस्सा लिया इस अफसर पर मुख्याती थी नरेंदर ठाकुर ने कहा कि हीमांचर परदेश तकनिकी विश्वे विद्यालय हमीरपुर का दो दिवस्य यूथ फेस्टिबल का शुभालम हुआ है उन्होंने कहा कि यूथ फेस्टिबल में यूवा अपनी प्रतिभाओं का परदर्शन करेंगे ठाकुर ने यूवा चात्रों को फेस्टिबल में बढ़िया परदर्शन करने के लिए शुभ गामनाय भी थी अमिर पर में ये टेक्निकल एक्षिबल के थर्ड यूथ फेस्टिबल यहां गाउत मकालम हुआ है बहुत ही प्रतिभाओं को यहां पर परदर्शन कर रहे हैं जितनी भी आईटम जाबी तक मैने देखी हैं बहुत ही हाई क्लास के यहां पर बच्चों ने अपनी प्रतिभाओं का प्रतर्शन किया और बहुत बड़ा कंपेटिशन होने आई जा रहा है मैं इस सूब अफसर पर यहां जितने भी टेक्निकल अउश्टी के रजिस्टार बहुत दूसरे स्टाफ यहां पर उपस्तित हैं बहुत सभी चातर चात्राओं को डिफरेंट कोलेजिस के मचल पर देश से यहां पर आकर अपनी प्रतिभाओं का प्रतसन कर रहे हैं मैं सब को सुब कामना भी देता हूँ और धन्यबाद भी करता हूँ यह दो दिन का यहां यूथ फेस्टिवल का प्रवर्म चला है यहां दर्शकों को भी मज़ाएगा बच्चातर चात्रों को जहां उनको इनाम के जीतने के लिए अपनी उतक्रिष्ट प्रतिभाओं का प्रतसनिया करना पड़ेगा तो इसमें बच्चों की कंपेटिस्क भाबने भी बड़ेगी और दर्शकों को देखने का मज़ा भी आएगा बहुत ही उच्च कोट्टी का यहां पर यूथ फेस्टिवल का योजन किया जा रहा है इसके लिए मैं आप सब का बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ वही तकनिकी विश्व विद्याले के रजिस्ट्राट डॉक्टर विक्रम हाजो ने कहा कि दो रिनों तक चलने वाले यूथ फेस्टिवल में 300 यूबा भाग ले रहे हैं उन्होंने कहा कि यूथ फेस्टिवल में परदेश के अंजर छिपी प्रतिभाओं को निखानने का मौका दिया जाएगा ये यूथ फेस्टिवल जो है वो हिमाचिर परदेश तकनिकी विश्व विद्याले द्वारा आयोजित किया जा रहा है इसका आयोजन गौतम गल्स कॉलेज हमीरपूर में आज इसकी शुरुवात हुई है मानिये विधायक हमीरपूर क्षेतर श्री नरंदा ठाकरदी जी के द्वारा दो दिन का ये यूथ फेस्टिवल है जिसमें हिमाचिर परदेश तकनिकी विश्व विद्याले से संबधित 20 जो महा विद्याले हैं वो इसमें भाग ले रहे हैं हमीरपूर से ब्यूर रिपोर्ट के चैनल